राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं? दोस्तों अभी अपनी स्क्रीन पे जो आप ब्रिज देख रहे हैं इसको बोलते हैं मालवीय ब्रिज। ये काशी के अंदर पड़ता है। वाराणसी से अगर आप डीडीयू की ओर जाएंगे तो वाराणसी से थोड़ा सा आगे बढ़ते ही आपको एक ब्रिज मिलेगा, काशी ब्रिज बोलते हैं इसको। और इसको नया बनाने की बातें जो है सामने आ रही हैं। ब्रिज अपने आप में बहुत ज़्यादा स्पेशल ब्रिज है। क्यों स्पेशल है? क्योंकि ये एक DOUBLE DECKER BRIDGE है जिसमें ऊपर की तरफ जो है रोड है और नीचे की तरफ जो है ट्रेन चलती है। दिल्ली के अंदर भी एक ऐसा ही ब्रिज है, इसको लोहा ब्रिज बोलते हैं, लेकिन वो इसका अपोजिट है। वहाँ पे ऊपर ट्रेन चलती है और नीचे की तरफ ट्रैफिक चलता है। तो इस पूरे ब्रिज को जो है नया बनाने की बातें की जा रही है, जहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ के हमारे टॉप सुपीरियर पर्सन यानी कि आरएम सर ने एक प्रेजेंटेशन दी और बताया कि हम इस ब्रिज को जो है नया बना रहे हैं। जहाँ पे ये बताया गया कि भाई ये जो ब्रिज है वो 137 ईयर्स ओल्ड है और आप इसकी एज जो है बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है कि एक नया ब्रिज को जो है कंस्ट्रक्ट किया जाए। जो नया ब्रिज बनेगा उसकी फ़ोटो भी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। और बताया जा रहा है कि 2642 crore रुपए का खर्चा जो है आने वाला है नए वाले ब्रिज को बनाने को लेकर के, ठीक है। और ये जो नया ब्रिज होगा उसकी लोकेशन भी आप यहाँ देख सकते हैं कि दोस्तों जब भी जो आप अभी इस तरफ देख रहे हैं ये तो आपका एग्जिस्टिंग ब्रिज हो गया, मतलब ऑलरेडी जो एग्जिस्ट करता है वो हो गया। और इस तरफ दोस्तों आपका प्रपोज्ड ब्रिज, प्रपोज्ड ब्रिज मतलब कि जो नया वाला ब्रिज बनेगा उसकी बात हो रही है यहाँ पे, तो उसके राइट साइड में उसको जो है बनाया जाएगा। स्पेशल बात इसके अंदर क्या होने वाली है दोस्तों, why we are I am making video over this, कि भैया ये जो ब्रिज है इसमें चार ट्रेन ट्रैक्स होने वाले हैं, ठीक है, और ऊपर एक छः लेन का हाईवे होने वाला है। अगर हम दो मिनट के लिए डिटेल्स में देखें कि यहाँ पे एग्जैक्टली क्या-क्या चीज़ें हैं, तो सबसे बट ऑब्वियस है कि आपको नीचे की तरफ द-, चार रेलवे ट्रैक दिख रहे हैं, मतलब एक, दो, तीन और चार, ठीक है। फिर इधर आपको जो है वॉकवे दिख रहा है, इधर आपको दोस्तों वॉकवे दिख रहा है, सेम वही वॉकवे इस तरफ है, और ऊपर छः लेन का जो है हाईवे है, ठीक है। अब सवाल ये है कि जब एग्जिस्टिंग वाला ब्रिज दो रेल, अ, पटरी वाला है तो उसके बगल में जो रिप्लेसमेंट बनाई जा रही है वो छः, अ, चार वाली ट्रैक की क्यों बनाई जा रही है? इसका आंसर दोस्तों हमें मिलेगा अगर हम इससे नेक्स्ट वाली स्लाइड पे जाएं और इसके मैप को चेक करें, ठीक है। अगर आप मैप को, अगर आप दोस्तों मैप को थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये तो आपका वाराणसी स्टेशन है जो मैंने यहाँ मार्क किया है, ये आपका काशी स्टेशन है। इसके बाद मतलब यहाँ से यहाँ तक का ये जो एरिया है ना, यहाँ ब्रिज एग्जिस्ट करता है, इस एरिया में वो ब्रिज है। अब होता क्या है दोस्तों, अगर मैं दो मिनट के लिए स्लाइड से हटाना चाहूँ, इरेज करना चाहूँ, अब होता क्या है दोस्तों, आप देख रहे हैं कि वाराणसी आने के तीन रास्ते हैं। कहते हैं कि वाराणसी आने के दोस्तों तीन रास्ते हैं। एक रास्ता तो ये रहा, दूसरा ये जो लोहता की साइड से आता है, और तीसरा ये जो शिवपुर वाली साइड से आता है। ये तीनों रास्तों का ट्रैफिक यहाँ पे आके मिलता है, और प्लस इधर से भी एक रास्ता जो है आ रहा है, तो रेलवे प्लान क्या कर रहा है? रेलवे प्लान कुछ ऐसा करेगा, जो दोस्तों इस वाली साइड से रास्ता आ रहा है ना, इसमें एक बाईपास लाइन बनाई जाएगी जो कि डायरेक्ट आपको डीडीयू से कनेक्ट करेगी, और प्लस वाराणसी वाली साइड से आने वाला जो रास्ता होगा वो भी इधर से एक लाइन जो है लेकर के जाएगा। अगर आप में से कोई भी इंसान काशी वगैरह के स्टेशन पर रहा है, रुका है या देखा है, तो यहाँ पे फ्रेट का ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण पैसेंजर ट्रेनों को डिले होना पड़ता है। बेसिकली सेक्शन जो है बहुत ज़्यादा ओवर सेचुरेटेड में चलता है, बिकॉज हर तरफ से लाइनें आती हैं, मतलब एक ना बॉटल नेक क्रिएट हो जाती है। आप इधर से देखो पूरा वाराणसी का ट्रैफिक आ रहा है, ठीक है, ऊपर से और यार वाली साइड से जो है रास्ते आ रहे हैं जो वाराणसी सिटी की तरफ को जा रहे हैं, वो भी अगेन इस इसी तरफ ही ट्रैफिक जो ऐड करती है। तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है हो जाती है यहाँ पे डीडीयू की तरफ गाड़ी रिसीव लेकर के जाने के लिए। इसलिए चार ट्रैक, इसलिए उसको क्वाड्रपल करके यहाँ पे चार ट्रैक डाले जा रहे हैं, जिससे कि ट्रैफिक के फ्लो को जो है बहुत अच्छे से यहाँ पे जो है मैनेज किया जा सके, ठीक है। तो दिस इज़ द रीज़न. पूरी ये जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ना, इस पूरी वीडियो के अंदर हुआ गया था, जैसे ही मुझे ये पता चला था ना कि यार यहाँ पे चार ट्रैक होने वाले हैं, मैं बस मैं, मैं यहीं वो हो गया था औचत्ता बिल्कुल सब एकदम कि भाई वाई चार ट्रैक, चार ट्रैक क्यों एग्जैक्टली, ठीक है ना। This is the only thing जो मुझे लगी थी यार this is something special need to be cover, ठीक है। तो ये है इस पूरी अपडेट के बारे में। कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। आपके क्या भी आपके जो भी कमेंट है वो भी ज़रूर से लिखिएगा इस वीडियो में। इतना ही रखते हैं।